Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के वीडियो लेक्चर में हम डिटेल में स्टडी करेंगे CBC TEST के बारे में कि जिसको हम कहते हैं COMPLETE BLOOD COUNT, कि ये एक ब्लड टेस्ट है कि जिसके द्वारा रोगों का हम निदान कर सकते हैं। तो सीखते हैं आज के लेक्चर में ब्लड टेस्ट को किस तरह से हम चेक करें और जानेंगे कि उस रिपोर्ट को कैसे हम यूज़ कर सकते हैं अलग-अलग बीमारियों को डायग्नोज करने के लिए। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ। सीखिए अलग-अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में, कौन सी दवाइयाँ यूज़ होती है, उनके dose, side effect, warning and contraindications को एक साल तक वो भी सीखे काफ़ी अफोर्डेबल प्राइस में और सरल भाषा में PHARMAROCKS के ऊपर। Android user Android app download करें, आईफोन यूजर ऐप स्टोर से, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, या फिर nine zero one six three one two zero two zero पर आप हमें कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो आप सीखते हैं COMPLETE BLOOD COUNT के बारे में कि जिसको हम, अ, टोटल काउंट भी कहते हैं, कि जिसको टीसी भी कहा जाता है शॉर्ट में, या फिर हम उसको सीबीसी कहते हैं। तो और जब भी किसी का ब्लड टेस्ट किया जाता है तो जिससे हमें जो रिपोर्ट मिलता है उससे पता चलता है कि आपकी ओवरऑल हेल्थ कैसी है, कोई बीमारी है, कोई कमी है या फिर कोई विकार है, तो वो पता चलता है कि और डिसीज़ मतलब कि कोई बीमारी है आपके शरीर के अंदर, और डेफिशिएंसी होना मतलब कि किसी विटामिन्स की कमी या फिर किसी न्यूट्रिशंस के आपके अंदर कमी है तो भी पता चलता है। और तीसरा कोई विकार है आपके बॉडी में तो वो भी पता चलता है जब, अ, ब्लड टेस्ट हम करते हैं। जैसे कि, अ, किसी को एनीमिया है, कोई इन्फेक्शन हुआ है, ल्यूकेमिया है या फिर बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी जैसे, अ, अलग-अलग हम पता लगा सकते हैं कि कौन सी बीमारी है पेशेंट को। तो आगे सीखते हैं डिटेल में। तो ब्लड टेस्ट को सीखने से पहले आपको पता होना चाहिए कि BLOOD CELLS क्या है। BLOOD CELLS मतलब कि हमारे खून के अंदर रहे ऐसे सेल्स की जो अलग-अलग, अ, फंक्शन है उनके। जैसे कि एक सेल है जिसको हम कहते हैं रेड ब्लड सेल, कि शॉर्ट में आप उसको देखो तो आरबीसी लिखा हुआ होता है, तो उसको आरबीसी भी कहते हैं या फिर इरिथ्रोसाइट्स भी कहते हैं, कि जिसका मेन रोल होता है, अ, ऑक्सीजन एंड सीओ टू का एक्सचेंज करने में हमारे बॉडी के अंदर। फिर दूसरे है हमारे व्हाइट ब्लड सेल की, जिसको हम डब्ल्यूबीसी कहते हैं शॉर्ट के अंदर, तो उसमें उसको शॉर्ट में डब्ल्यूबीसी कहते हैं या फिर उनको ल्यूकोसाइट्स भी कहा जाता है। तो ल्यूकोसाइट अलग-अलग प्रकार के होते हैं, जैसे कि न्यूट्रोफिल्स होते हैं, इओसिनोफिल होते हैं, बेजोफिल्स होते हैं, लिम्फोसाइट एंड मोनोसाइट की जो एक प्रकार के इम्यून सेल है और अलग-अलग बीमारियों के सामने हमें एक रोग प्रतिकारक शक्ति देते हैं। और तीसरे सेल है जिसको हम PLATELETS कहते हैं या फिर THROMBOCYTES उनको कहा जाता है, कि जो, अ, ब्लड क्लोटिंग में हेल्प करते हैं, कि जब भी कोई इंजरी होती है और हमारी ब्लड वेसल्स ब्रेक होती है तो वहाँ पे PLATELETS जमा हो जाते हैं और खून को जो है वो बहुत ज़्यादा लॉस होने से रोक देते हैं। तो इस तरह से अलग अलग BLOOD CELLS का जो है वो काम होता है। और हमारे बॉडी के अंदर हम देखें तो 45 परसेंट जितने ब्लड ब्लड के अंदर 45 परसेंट जितने BLOOD CELLS हैं और इनके तीन नाम जैसे मैंने आपको बताया red blood cell, white blood cell and platelets. तो उनकी नॉर्मल वैल्यू आपको सबसे पहले पता होनी चाहिए कि व्हाइट ब्लड सेल खासकर 4000 से लेकर तेरह तेरह हज़ार जितने होते हैं पर माइक्रोलीटर के अंदर, कि जब भी ब्लड सैंपल लिया जाए और उसमें माइक्रोलीटर के अंदर हम जब चेक करें तो माइक्रोलीटर क्वांटिटी के अंदर हमें 4000 से लेकर 13000 जितने व्हाइट ब्लड सेल देखने को मिल सकते हैं। वही आरबीसी की हम बात करें तो वो खासकर मिलियंस में होते हैं, 4.5 से लेकर 5.9 मिलियंस पुरुषों के अंदर होते हैं और महिलाओं के अंदर वो 4.1 से लेकर 5.1 मिलियंस जितने रहते हैं। हीमोग्लोबिन की हम बात करें तो वो 14 से लेकर 17.5 जितना होता है पुरुषों के अंदर और महिलाओं के अंदर हम देखें तो 12 से लेकर 15 जितना होता है हीमोग्लोबिन की, जिसको हम शॉर्ट में एचबी कहते हैं। और PLATELETS की हम बात करें तो PLATELETS काउंट होते हैं एक लाख पचास हज़ार से लेकर चार लाख पचास हज़ार जितने पर माइक्रोलीटर ऑफ ब्लड। मतलब कि ये नॉर्मल वैल्यू से, तो इसी से पता चलता है कि अगर इनकी वैल्यू कम होती है या फिर ज़्यादा हो जाती है तो उससे अलग अलग बीमारियों का पता लगता है। तो रेड ब्लड सेल की हम बात करें तो रेड ब्लड सेल किस तरह से होते हैं, तो खासकर 98 से लेकर 99 परसेंट जो टोटल ब्लड सेल है वो रेड ब्लड सेल है हमारी बॉडी के अंदर, कि जिनके अंदर हीमोग्लोबिन होता है कि एक प्रकार का प्रोटीन है उनके अंदर, और ये रेड कलर के होते हैं कि जो ऑक्सीजन को कैरी करते हैं और साथों साथ ऑक्सीजन एंड CO2 के एक्सचेंज में जो है वो हेल्प करते हैं। तो जब हीमेटोलॉजी परफॉर्म की जाती है, ब्लड टेस्ट परफॉर्म किया जाता है, तो इस तरह से उसकी वैल्यूज हमें मिलती है। तो यहाँ पे आप देखो कि टेस्ट का नाम लिखा है सीबीसी और उसके अंदर सबसे ऊपर आप देखो कि हीमोग्लोबिन लिखा हुआ है। तो हीमोग्लोबिन देखो कि पेशेंट का एचबी लिखा हुआ है 11.3 और यूनिट है ग्राम पर डेसीलीटर के अंदर। तो जो रेफरेंस वैल्यूज आप देखो तो नॉर्मल वैल्यू यहाँ पे लिखी हुई कि बायोलॉजिकल रेफरेंस वैल्यू है तेरह से लेकर सत्रह। तो ऊपर एल लिखा है मतलब कि लो है कि तेरह से लेकर सत्रह जितना होना चाहिए H B, but H B eleven point three है तो वो हम कह सकते हैं कि एच बी जो है वो कम है पेशेंट का। फिर आप हीमेटोक्रिट्स की वैल्यू देखें तो भी आपको पता चलेगा कि वो वैल्यू 40 से 50 होती है कि जहाँ पे 34.6 है। और तीसरा सबसे इम्पोर्टेंट जो रेड ब्लड सेल होते हैं तो आरबीसी की वैल्यू आप देखो कि 3.7 मिलियन से, जबकि नॉर्मली होते हैं 4.5 से लेकर 5.5 मिलियंस जितने। तो ये क्लियरली ये इंडिकेट करता है कि ये पेशेंट के अंदर खून की कमी है, क्योंकि उसके आरबीसी भी कम है। क्या आप यहाँ पे चेक करो तो आरबीसी और उनका एचबी दोनों जो है वो कम है कि इससे ये पता चल सकता है कि आरबीसी कम है, एचबी कम है कि पेशेंट जो है वो एनीमिक है, उसके अंदर खून की कमी है। तो सबसे इंपॉर्टेंट ये तीन वैल्यू चेक करनी होती है आरबीसी के लिए और हीमोग्लोबिन के लिए। तो यहाँ पे बात यह है कि अगर किसी पेशेंट का HIGH RBC COUNT आ रहा है तो उसको क्या इंडिकेट करे कि लो का तो चलो आपको पता है, बट आरबीसी बहुत ज़्यादा है तो वो कंडीशन को हम क्या कहेंगे? तो इसका मतलब ये है कि लो ऑक्सीजन और लो ब्लड ऑक्सीजन लेवल है कि आपके ब्लड के अंदर ऑक्सीजन का लेवल जो है वो काफ़ी कम हुआ है। दूसरा कंडीशन की हार्ट फेलियर की कंडीशन भी हो सकती है। तीसरा डिहाइड्रेशन के कारण भी आरबीसी काउंट जो इंक्रीज हो सकता है। आपके लंग्स डिसीज है, मतलब कि फेफड़ों में कोई बीमारी है तो भी आपके आरबीसी काउंट जो है वो इंक्रीज हो सकते हैं। साथों साथ एचबी भी इंक्रीज होगा वही केस के अंदर। और उससे रिवर्स कंडीशन की लो आरबीसी है, आरबीसी काउंट कम हो गया है तो उसका इंडिकेट ये करता है कि पेशेंट को एनीमिया है, मतलब कि खून की कमी है, आयरन डेफिशिएंसी हो सकती है, बी ट्वेल्व की डेफिशिएंसी हो सकती है, फॉलेट की डेफिशिएंसी, पेशेंट के अंदर वीकनेस होगी या फिर किसी भी तरह से ब्लड लॉस हुआ है जिसके कारण उसके बॉडी के अंदर आरबीसी काउंट जो है वो कम हो गए हैं या फिर उसका हीमोग्लोबिन भी साथों साथ कम हो गया है कि जिससे ये कह सकते हैं तो उसके अंदर खून की कमी है। तो आरबीसी काउंट से इस तरह से हम पता लगा सकते हैं कि वो बड़े हैं या फिर वो कम हुए हैं। तीसरा जो सेकंड है वो है वाइट ब्लड सेल की, जो एक हमारे इम्यून सेल है कि वो वन से लेकर टू परसेंट होते हैं टोटल ब्लड सेल के। तो उसके जैसे हमने अभी बात की कि मोनोसाइट्स होते हैं, इओसिनोफिल्स होते हैं, बेजोफिल्स होते हैं, लिम्फोसाइट्स होते हैं एंड न्यूट्रोफिल्स के जिनको जो है वो ल्यूकोसाइट्स भी कहा जाता है। तो वो जब मेज़र किए जाते हैं तो उनके लिए वर्ड यूज़ किया जाता है टोटल ल्यूकोसाइट काउंट या फिर उनको टीएलसी भी कहा जाता है। तो कई बार आप ये सब वर्ड सुनते होंगे कि टीएलसी बढ़ गए हैं या फिर टीएलसी जो है वो कम हो गए, तो उसका मतलब ये हो कि आपके बॉडी के अंदर वाइट ब्लड सेल की मात्रा बढ़ी है या फिर कम हो गई है। तो यहाँ पे एक सैंपल रिपोर्ट है, उसमें आप देखो कि जो टोटल काउंट है वो है सेवन पॉइंट सेवन मतलब कि सात हज़ार सात सौ जितना है। और रेगुलर वैल्यू जो हमने देखा था कि चार हज़ार से दस हज़ार या फिर चार हज़ार से तेरह हज़ार जितनी होती है, तो यहाँ पे नॉर्मल की रेंज में हम कह सकते हैं। और दूसरे भी आप देखो कि न्यूट्रोफिल्स कितने हैं, तो 64 परसेंट जितने न्यूट्रोफिल्स है उसके अंदर कि जो होने चाहिए 40 से लेकर 80 परसेंट जितने। फिर लिम्फोसाइट्स आप देखो तो वो है 22 परसेंट की जो नॉर्मल की रेंज में है। फिर मोनोसाइट भी 10 परसेंट है कि जो नॉर्मल है, इओसिनोफिल 4 परसेंट वो भी नॉर्मल की रेंज में है और बेजोफिल ज़ीरो परसेंट है कि जो खासकर लेस देन टू परसेंट जितने होते हैं। तो अगर किसी पेशेंट का डब्ल्यूबीसी काउंट हाई है या फिर ऐसे कहे कि जो इम्यून सेल है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ गए because जो डब्ल्यूबीसी है उनको इम्यून सेल्स भी कहा जाता है कि जो हमें एक इम्यूनिटी प्रोवाइड करते हैं। तो डब्ल्यूबीसी काउंट इंक्रीज हुआ है, उसका मतलब ये हुआ है कि आपके बॉडी के अंदर कोई इन्फेक्शन है या फिर कोई एंटीजन्स आपके बॉडी के अंदर एंटर हुए कि जिसको किल करने के लिए आपके बॉडी के अंदर एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस हो रहे हैं, जिससे आपकी बॉडी के अंदर डब्ल्यूबीसी काउंट जो है वो इंक्रीज हुआ है। तो क्या होता है स्पेशली कि मैं आपको समझाऊँ कि जब भी हमारी बॉडी के अंदर कोई एंटीजन्स वगैरह एंटर होते हैं तो उनको किल करने के लिए तुरंत हमारी बॉडी जो है वो एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस करना शुरू कर देती है और हमारे बॉडी की जो इम्यून सेल्स है वो एंटीबॉडीज़ प्रोड्यूस करके उसको किल करने का ट्राई करते हैं और उसको डिस्ट्रॉय करके इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए काम करते हैं। तो जब भी इस तरह से कोई इन्फेक्शन होता है कि कोई बैक्टीरियल इन्फेक्शन है, कोई वायरल इन्फेक्शन है, तो या फिर कोई एलर्जिक कंडीशन है, तो ऐसी कंडीशन में आपके वाइट ब्लड सेल जो है वो बढ़ जाते हैं because उस वक्त इम्यूनिटी ज़्यादा चाहिए, तो वो कंडीशन में आपके डब्ल्यूबीसी काउंट बढ़ते हैं। दूसरी कंडीशन देखें तो अगर बोन मेरो के अंदर एबनॉर्मलिटी से अगर समझो कि इन्फेक्शन नहीं है तो दूसरा एक रीज़न बन सकता है कि एबनॉर्मलिटी कि आपका बोन मेरो जो है वो अच्छे से काम नहीं कर रहा और या फिर बहुत ज़्यादा अमाउंट में डब्ल्यूबीसी प्रोड्यूस कर रहा है, तो उसको एबनॉर्मलिटी कहा जा, कही जाती है बोन मेरो की। फिर अगर आप स्मोकिंग करते तो भी आपके डब्ल्यूबीसी काउंट बढ़ेंगे। फिर आपके फेफड़ों में बीमारी है या फिर आपके अंदर इम्यून डिसऑर्डर से आपके बॉडी के अंदर, या फिर कोई एलर्जिक रिएक्शंस हुई है आपके बॉडी के अंदर, या फिर कोई इन्फ्लेमेटरी रिएक्शन है, मतलब कि सूजन आ गई है बहुत ज़्यादा, तो भी डब्ल्यूबीसी काउंट बढ़ेगा। या फिर आपके बॉडी के अंदर कोई फिजिकल या फिर इमोशनल स्ट्रेस है तो भी डब्ल्यूबीसी का जो काउंट है वो इंक्रीज हो सकता है। फिर दूसरी बात करें कि डब्ल्यूबीसी कब कम होते हैं, तो अगर किसी को कैंसर है कि कैंसर के अंदर आपके और डब्ल्यूबीसी कम हो जाते हैं कि जिसको हम कहते हैं कि टीएलसी काउंट जो है वो काफ़ी कम है, तो उसका मतलब ये हो सकता है कि एक डायग्नोसिस ये बनता है कि पेशेंट को शायद कैंसर हो सकता है, because cancer के पेशेंट के अंदर डब्ल्यूबीसी काउंट जो है वो कम हो जाता है। तो फिर और डिटेल डायग्नोसिस के लिए फिर से कैंसर के लिए जो कन्फर्मेटिव टेस्ट होते हैं वो किए जाते हैं। फिर और दूसरा रीज़न ये बनता है कि आपकी इम्यून सिस्टम अच्छे से काम नहीं कर रही या फिर आपकी इम्यून सिस्टम डिफेक्टिव है तो भी आपके बॉडी के अंदर टीएलसी काउंट कम हो सकते हैं। तीसरा निदान ये हो सकता है कि आपके बोन मेरो जो है वो डैमेज हो चुके हैं या फिर बोन मेरो के अंदर कोई डिसऑर्डर है, वहाँ पे कोई विकार है जिसके कारण बोन मेरो जो है वो अच्छे से डब्ल्यूबीसी को प्रोड्यूस नहीं कर रहे, जिससे उनकी जो है वो कम हो, कमी हो रही है, डब्ल्यूबीसी काउंट आपका कम हो रहा है। फिर ऑटो इम्यून डिसऑर्डर्स की, जिसके अंदर हमारे ही बॉडी के इम्यून सेल हमारे ही बॉडी के हेल्दी सेल को डैमेज करना शुरू करते हैं, तो उस वक्त भी डब्ल्यूबीसी काउंट काफ़ी कम हो जाता है। या फिर आपके बॉडी के अंदर ऐसा इन्फेक्शन है जैसे कि आपको समझो कि टीबी हुआ है, तो टीबी में भी डब्ल्यूबीसी काउंट कम हो जाते हैं। और दूसरा एचआईवी, एचआईवी इन्फेक्शन में भी डब्ल्यूबीसी कम हो जाते हैं। फिर इम्यून सिस्टम की ऐसी कंडीशन है, आपकी इम्यूनिटी अच्छी नहीं है या फिर क्रोहन्स डिसीज़ की कंडीशन है, तो ये सभी कंडीशंस के अंदर या फिर आपके बॉडी के अंदर माल न्यूट्रिशन है, कुपोषित है आप, प्रॉपर आपको न्यूट्रिशंस नहीं मिल रहे, तो भी आपके डब्ल्यूबीसी काउंट कम हो सकते हैं। तो यहाँ पे आप रिपोर्ट देखो कि जिससे आपको पता चलेगा कि ये जो पेशेंट है इसके अंदर टोटल ब्लड काउंट देखो तो वो है दस हज़ार पाँच सौ है कि जो यहाँ पे रेफरेंस रेंज लिखी है चार हज़ार से ग्यारह हज़ार। तो यूजुअली जैसे हमने देखा कि चार हज़ार से लेकर दस हज़ार जितने हो सकते हैं या फिर तेरह हज़ार की रेंज में होते हैं, तो उतने रेंज में हो तो समझो मान लेते हैं कि नॉर्मल है, बट उससे एबनॉर्मल हो जाए तो ये कह सकते हैं कि आ, कोई बीमारी है आपके अंदर की, जैसे अभी हमने आप डिस्कस किया। फिर जो तीसरे सेल है वो PLATELETS के, PLATELETS के काउंट से भी जांच होती है कि आपके अंदर कौन से प्रकार की बीमारी है। तो PLATELETS आप देखो कि यहाँ पे रेफरेंस है कि ये पेशेंट के अंदर टू लैख थर्टी थाउजेंड जितने PLATELETS हैं और उसकी रेफरेंस रेंज यहाँ पे लिखी है एक लाख पचास हज़ार से लेकर चार लाख पचास हज़ार। उसी तरह से ये दूसरा एक रिपोर्ट है नीचे, उसमें देखो तो चार लाख जितने अराउंड PLATELETS हैं। तो ये इंडिकेट करते हैं कि PLATELETS काउंट जो है वो पेशेंट के नॉर्मल है, बट कुछ कंडीशंस ऐसी होती है कि जिसके अंदर PLATELETS की, जिसको हम THROMBOCYTES कहते हैं, उनकी मात्रा बढ़ती है कि जो ब्लड क्लोटिंग की प्रोसेस में सबसे ज़्यादा हेल्प करते हैं कि जब भी कोई ब्लड वेसल्स ब्रेक होती है, किसी जगह पे डैमेज होता है, इंजरी होती है, तो जो ब्लड लॉस होना शुरू हो जाता है तो कुछ देर के बाद वो खून जो है वो बहना बंद हो जाता है। वहाँ पे ब्लड क्लोटिंग होने के कारण ब्लड लॉस जो है वो प्रिवेंट होता है, तो उसके लिए PLATELETS मदद करते हैं। बट अगर PLATELETS समझो कि किसी के काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं तो क्या प्रॉब्लम होगा कि उसको मेडिकल कंडीशन में हम थ्रोम्बोसाइटोसिस कहते हैं कि प्लेटलेट काउंट्स जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं और जिससे आपके बॉडी के अंदर ब्लड जो है वो क्लोट होने लगेगा।
ब्लड क्लोटिंग होना जो है वो शुरू हो जाएगी बॉडी के अंदर, because platelets का जो काम है ब्लड क्लोटिंग करवाना और उनकी मात्रा समझो कि बढ़ जाती है तो ब्लड क्लोटिंग होना जो है वो शुरू हो जाएगा आपके बॉडी के अंदर कि आपके जो बोन मेरो है वो डिफेक्टिव हो चुके हैं और बहुत ज़्यादा अमाउंट में PLATELETS को जो वो प्रोड्यूस कर रहे हैं। तो ये खासकर बच्चों में भी देखा जाता है, एडल्ट्स के अंदर भी देखा जाता है कि किसी इन्फेक्शंस के कारण जो PLATELETS काउंट्स जो है वो काफ़ी बढ़ जाते हैं। तो उसके रीजंस कुछ ऐसे होते हैं कि पोस्ट स्प्लेनेक्टोमी के अंदर भी ये होता है, फिर रिएक्टिव थ्रोम्बोसाइटोसिस के अंदर जैसे कि कोई इन्फेक्शन से, इन्फ्लेमेटरी डिसऑर्डर से तो भी कई बार PLATELETS बढ़ जाता है, मैलिग्नेंसी में भी बढ़ते हैं कई बार PLATELETS, आयरन डेफिशिएंसी में बढ़ जाता है, थ्रोम्बोसाइथेमिया में भी, फिर पॉलीसाइथेमिया जैसी कंडीशन। तो ये अलग अलग ऐसी कंडीशन है कि जिसके अंदर PLATELETS काउंट जो है वो बढ़ते हैं। तो फिर उसके इंडिविजुअल टेस्ट परफॉर्म किए जाते हैं कंफर्मेशन के लिए कि अगर आप सिंपल सीबीसी के अंदर देखो कि PLATELETS बढ़ चुके हैं तो ये सब अलग अलग डिसऑर्डर्स जो है वो आइडेंटिफाई होते हैं HIGH PLATELETS COUNT के कारण। अगर PLATELETS काउंट जो है वो कम हो गया कि जिसको थ्रोम्बोसाइटोपेनिया हम कहते हैं, तो वो कौन सी कंडीशंस में होते हैं कि अगर आपको डेंगू बुखार हुआ है या फिर अप्लास्टिक एनीमिया हो सकता है, विटामिन बी ट्वेल्व की कमी, फॉलेट की कमी है, आयरन की डेफिशिएंसी है, वायरल इन्फेक्शन से एच आई वी हुआ है या फिर चिकन पॉक्स जैसी कंडीशन है तो भी आपके PLATELETS काउंट जो है वो काफ़ी कम हो जाते हैं। फिर आप बहुत ज़्यादा शराब का सेवन करते हैं या फिर सिरोसिस की कंडीशन है, ल्यूकेमिया है, माइलोडिस्प्लेसिया की कंडीशन है या फिर किसी कीमोथेरापी की गई है आपके ऊपर, या फिर आप किसी विकिरण मतलब कि रेडिएशन या फिर किसी टॉक्सिक केमिकल के कांटेक्ट में आए हैं तो भी आपके लो प्लेट लो प्लेटलेट काउंट जो है वो कम हो सकते हैं। रिपोर्ट के अंदर PLATELETS काउंट जो है वो आपके लो दिखाई देंगे। तो इस तरह से ब्लड टेस्ट से पता चलता है कि कौन से अलग अलग बीमारियां हैं। तो मेन तीन चीज़ चेक की जाती है, खासकर रेड ब्लड सेल की वैल्यू वो ज़्यादा है या कम है। सेकंड, आप जो है वो डब्ल्यूबीसी चेक करते हैं कि डब्ल्यूबीसी जो है वो इंक्रीज हुए हैं या फिर डब्ल्यूबीसी जो है वो काउंट कम हो चुके हैं, या तीसरी कंडीशन है वो PLATELETS की है। तो इस तरह से ब्लड टेस्ट को आप समझ सकते हैं। तो ऐसे ही सीखे अलग अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में, दवाइयों के basic use, dose, side effect, warning and contraindications को सरल भाषा में एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस के अंदर PHARMAROCKS के ऐप पर Android user Android app download करें, आईफोन यूजर ऐप स्टोर से या फिर nine zero one six three one two zero two zero पे आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। तो अभी डाउनलोड करें PHARMAROCKS और एक्सेस करिए मेडिसिन रिलेटेड कोर्सेज को। Good luck and all the best.